So hey friends, once again welcome back to my YouTube channel आज हमारे सामने है Splendor X-Tech का एकदम latest model जो की I3S Technology के साथ आता है आज की इस वीडियो में मैं आपको Spike की सारी information दूँगा इसकी नई on-road price, features, mileage and top speed वगएरा बताऊंगा तो वीडियो को end तक जरूर देखना अगर आप प्रयाग राज से हो तो आप Kana Showroom पर विजिट कर सकते हो Contact details स्क्रीन पर end description में दी हुई है तो सबसे पहले बात करते हैं इस bike के on-road price की तो X-Tech model की on-road price आपको 93,840 रुपीज देखने को मिल जाएगी ये complete on-road price है इस bike की प्रयाग राज में तो सबसे पहले बात करते हैं bike के front की तो visor पर आपको दो gray color की stripes देखने को मिल जाती है LED DRLs भी अब bike में आपको देखने को मिल जाते है DRLs के बगल में आपको Splendor Plus का sticker मिल जाएगा and front headlam की बात करें तो यहाँ पर आपको 35 watt का halogen bulb का setup देखने को मिलता है transparent type के halogen indicators मिल जाएंगे front mudguard यहाँ पर 200 glossy black color का है and काफी सादा अच्छी quality का है tires की बात करें तो इसमें आपको TVS company के tires मिल जाएंगे black color के LOS के साथ front tire size की बात करें तो यहाँ पर आपको 8018 cross section के tires मिल जाएंगे front में आपको telescopic hydraulic type के suspension दिये जाते हैं and यहाँ पर आपको mudguard के दोनों ही side reflectors मिल जाते हैं bike के braking system की बात करें तो यहाँ पर आपको integrated combi braking का setup मिलता है 130 mm की drum brakes मिल जाएंगी अब आते हैं bike के side profile की तरफ तो utility box पर आपको power start and program fi का sticker मिल जाता है उपर bike के tank की तरफ चलते हैं तो यहाँ आपको hero का 3D में logo मिल जाता है चुकि काफी ज़दा बढ़िया and premium लगता है gray color के आपको 4 stickers मिल जाते हैं bike के engine की बात करें तो इसमें आपको 97.2cc का single cylinder 4 stroke 2 valve air cooled BS6 fi engine मिलता है max power 8.02 PS की मिल जाएगी 8000 rpm पे max torque 8.05 NM का मिल जाएगा 6000 rpm पे bike में आपको kick start का support भी जेखने को मिल जाता है तो इस bike की resale value काफी अच्छी है engine काफी साधा reliable है and spike का maintenance भी काफी साधा कम है resale value काफी अच्छी है side body panel पर आपको splendor plus का 3D mention किया गया है bike के नीचे आपको extract की branding मिल जाती है gray color के sticker के साथ exhaust muffler यहाँ पर आपको पूरा chrome में मिलता है exhaust में कोई भी changes नहीं है वही BS6 वाल exhaust है rear suspension की बात करें तो swing arm type के 5 step adjustable hydraulic type के suspension मिलते हैं rear tires की बात करें तो TVS के tires यहाँ पर भी दिये हैं and tire size यहाँ पर आपको same front जैसा ही मिलेगा 8018 cross section का rear में भी आपको 130 mm की drum brake मिल जाएगी जोस्तो इस bike का curve weight 112 kg है and आप आते हैं bike के rear profile की तरफ तो कुछ इस तरह से आपको rear look मिलता है यहाँ पर आपको hero का sticker के साथ halogen tail light and नीचे mud guard पे आपको reflectors मिल जाएगे indicators वही halogen के हैं पीछे आपको metal body का carrier मिल जाएगा जिस पर आप अपना सामान वगेरा रख सकते हैं काफी ज़्यादा मजबूत है ये तो आप इस पर अपना सामान वगेरा बान सकते हो यहाँ नीचे आपको company fitted black color का सारी guard मिल जाता है और यहाँ पर दोस्तों आपको fully covered chain देखने को मिलती है जिससे bike का maintenance काफी जादा कम हो जाता है और chain cover यहाँ metal का है दूसरे side के panel की भी बात करें तो यहाँ पर भी आपको splendor plus and extract का sticker दिया जाता है और दोस्तों नीचे आपको side stand cut off sensor भी मिल जाता है तो आपको यहाँ पर 2 liter petrol कम से कम bike में रखना पड़ेगा नहीं तो आपका F5 खराब हो सकता है seat की तरफ आते हैं दोस्तों तो यहाँ पर आपको काफी comfortable seats मिल जाएंगी rider and pillion दोनों के लिए comfort यहाँ पर आपको काफी अच्छा देखने को मिलेगा fuel tank capacity की बात करें तो 9.8 liters की tank capacity है and इस bike का mileage आपको 65 से 70 kmpl तक अराम से मिल जाएगा tank पर customer care का number दिया है bike की graphics दिखने में काफी सादा बढ़िया लगते हैं दोस्तों and अब बात करते है bike के switch gears की तो left side में आपको high beam, low beam, indicator and horn का switch मिल जाता है passing switch इसमें आपको नहीं मिलता है वही right में आपको i3S on off and self start का switch मिल जाता है meter console की तरफ आते हैं तो यहाँ पर आपको fully digital meter console मिल जाता है orange display के साथ side में आपको सारी warning lights मिल जाएंगी side stand indicator, indicator, deeper, malfunction, i3S की light के साथ neutral and low fuel indicator की light मिल जाती है digital में आपको speedometer मिल जाता है, odometer, trip, trip भी मिल जाता है इसमें आपको 2 trip meter मिलेगा साथ में आपको digital fuel meter मिलता है जो की काफी अच्छी बात है and इसमें आपको real time average भी मिल जाता है bike में आपको दुस्तो Bluetooth connectivity भी दी जाती है तो इसमें आपको SMS alert, miss call alert जैसे features भी मिल जाएंगे साथ में आपको service reminder भी मिल जाएगा meter के side में आपको USB charging port भी दिया जाता है तो आपको बाहर लगवाने की ज़रूरत नहीं है आप यहाँ से अपना phone charge कर सकते हो bike की top speed आपको 95 kmph तक की मिल जाएगी and ground clearance bike का 165 mm का है overall bike की सारे features मैंने आपको बता दिये यही थी दोस्तों इस bike की video वीडियो आपको कैसी लगी? कॉमेंट्स में जरूर बताएं और ऐसे वीडियो देखने के लिए चैनल को भी subscribe करें मिलते हैं किसी next video में तब तक के लिए जैहिन दोस्तों